अभी तक हमने passwords को text form में save किया था पर password को hash करके save किया जाता है तो hashing क्या होती है suppose आपके पास आप sign up कर रहे हो आपके पास एक password है इसको अगर आप एक hash algorithm से pass करोगे तो ये password कुछ long format ऐसा कुछ string बन जाएगा but hash algorithm की खास बात यह होती है मतलब password को वो इस तरह से एक लंबे string में convert कर देगी चाया आप कितनी बार भी ये password भेजो हर बार यही output same string आएगा लेकिन जो string आया है उससे वापस आप password नहीं निकाल सकते तो ये algorithm only one way होती है तो इसे कैसे फायदा होगा suppose आप एक बार sign up करते हो तो उसके बाद में password को hash save कर देते हो again login जब आप करोगे तो एक और hash algo होगी उसमें जैसे ही आप password भेजोगे तो वो आपके पास stored hash से उसको compare कर लेगा तो क्योंकि hash algo सेम थी तो password जब भी आप भेजोगे same output आएगा दोनों hash को match किया जाएगा इस case से क्या होता है क्या security मिलती है कभी भी database में आपको password नहीं save करना होता suppose कोई hacker अगर देख ले किसी तरह से database तो वो आपका hash ही देख पाएगा यह नहीं जान पाएगा कि आपका password क्या है तो इस तरह से वो खुद से वापस enter नहीं कर सकता system में password डालके तो यह एक तरीका है जो correctly आप hash करके देख सकते हो now एक problem है इस case में suppose एक database of hashes है जो काफी जगे पे पाया जाता है यह hackers mostly एक table की तरह रखते हैं तो इस table में बहुत से common password का hash रखा जाता है क्योंकि algorithm काफी known होती है तो उनके अलग-अलग तरह के hash रखे जाते हैं जैसे कि इधर hash है उधर उसका password है suppose hacker को hash मिल गया तो वो आपका password भी उधर से निकाल सकता है just by matching की previous हमने कैसे table में रखा हुआ था यानि कैसे कैसे थे इस चीज़ को तोड़ने के लिए कुछ होता है salt salt इसी process को और hard कर देता है जब आप hash lgo में create करते हो तो password के आगे जैसे आपका password है कुछ उसके आगे एक salt यह नि एक लंबा सा random string जोड़ दिया जाता है ताकि आपका password और भी strong हो जाए और उसका hash बहुत अजीब हो जाए जैसे कि 123456 इसका तो hash कहीं न कहीं मिली जाएगा लेकिन 123456 और उसके आगे एक random बहुत बढ़ा सा string जाएगा तो यह आपका password hash होके आजाता है हर बार वो salt अपने आप system add करता है तो इससे आपका hash काफी complicated हो जाएगा login आप करोगे तो वैसी process again होगी password और hash दिया जाएगा hash से generally salt वापस से system निकाल लेता है और इसी वज़े से stored hash और आपका hash जब match होगा तो इस case में आप login कर जाओगे तो salt चीजों की complexity को add करता है ताकि कोई भी चीज आप सीधे hackers आपकी hash table या hash algorithm क्रैक ना कर पाएग तो हमारे previous code में यहाँ पे password plain text में है कहीं ना कहीं हम इसको bcrypt यूज़ करके hash करेंगे तो bcrypt library का documentation देख लेते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको इसको install करना होगा तो npm install bcrypt इससे यह आपके project में install हो गया इसके बाद आप देखोगे इसमें async method है अभी मैं async method पे ता focus नहीं कर रहा बड़ जनरली वो यूज़ करना चाहिए उससे आपका server block नहीं होता पर मैं async method यूज़ करूँगा easiness के लिए तो bcrypt require आपने किया है salt rounds 10 है और plain text मैं आगे से pass करूँगा अपने request body से इस list को हटा देते है तो salt rounds बार बार इसके कुछ salt कितनी बार वो generate कर रहा है उसके round जितने round होंगे उतना secure होगा बट बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है तो हम ये code copy कर लेते हैं तो इसमें sync way में है async way में नहीं है तो इसको कहा put करें पहली बार जब आप user register कर रहे है तो ये registration के time ही password पहली बार आता है तो hasync यहाँ पे आपका request.body.password और salt के rounds तो आपको पता ही है कि 10 आपने उपर declare कर रखे है तो ये पूरा आपका hash बन जाएगा यहाँ पे आप hash put कर दीजे password की जगे है तो password की जगे आप उसका hash save होगा तो hasync line से आप सीधे सीधे generate कर सकते है अब register करते हैं एक नया user इसको test करने के लिए तो यहाँ पे कुछ नया name john हम use करते हैं 123 अभी कुछ error है शायद server start नहीं है server एक बार start करते हैं वापस वापस send करते हैं अभी भी कुछ issue है यह कह रहा है data must be string and salt must either be a salt string or number of rounds तो कुछ तो हमने syntax में miss किया है तो hasync में आपको केवल salt का round देना होता है salt खुदी generate हो जाता है तो वैसे तो हमने सही function यूज किया पर यह string नहीं था तो string कर देते हैं अब वापस भेजते हैं I think अब proper होना चाहिए but server restart करना पड़ेगा अब भेजा तो कुछ नहीं है response में blank आया है शायद हमने response दिया नहीं बट यह शायद store हो गया होगा तो इसको try करने के लिए शायद हमको login वगरे देखना होगा या तो यहाँ पे आप देखो तो यहाँ पे भी हम password चेक कर रहे है तो login इसलिए शायद चलेगा नहीं क्योंकि login को भी अब hash चेक करना होगा तो अब hash को चेक करने के लिए एक compare sync password भी है तो bcrypt compare sync हम यहाँ यूज कर सकते हैं इसकी जगे हम उसको put कर देंगे एक तरफ आपको plain password चाहिए तो plain text password तो आपको मिल जाएगा जब भी आप वापस से login करोगे तो request.body में password तो भेजोगी यहाँ not लगाना ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पे तो incorrect password हमने लिखा है तो यहाँ पे password जो उपर से आ रहा है और hash कहीं से लाना पड़ेगा तो hash वापस से कैसे generate होगा वापस से generate की ज़रूरत नहीं है आपके मान लोग user में आपने store किया ही होगा password में तो उससे आप इसको compare कर लोगे अगर यह compare हो जाता है तो एकदम successful हो गया तो अब यही दोनो combination of username and password को login में try करते हैं तो अभी तो unauthorized आ रहा है कुछ issue है register में एक बार वापस से देखते हैं क्या issue है मैं Johnny नाम से एक नया registration करता हूँ यहाँ यह registration हो गया इसका तो find करके देख लेते हैं तो यहाँ पर आप देखोगे तो अभी even तो यहाँ पर आपको अभी कोई hash दिखाई नहीं दे रहा है तो शायद terminal में कुछ हमको hash proper दिखाई नहीं दे रहा है एक बार यहाँ पर throw error करके देखते हैं कि क्या error आ रहा है तो यहाँ आ रहा है तो इसमें error आ रहा है कि user validation failed password cast to number failed तो password number में है validation है तो यहाँ पर number में हमने लिलखा था password तो हमारी schema का issue था तो schema में password को string कर देता हूँ इस वज़े से सारी गड़वड हो रही थी तो अब यह सब proper चलना चाहिए enter करते हैं एक नया user यह बन जाएगा यहाँ आप password देख रहे हो hash में आ रहा है log out करने के बाद वापस से एक बाद login करके देखते हैं इससे वापस से same hash check हो गया session में देखते हैं वहाँ से आग इसे हमारा session वापस से चल रहा है तो इस channel पर हम देखते हैं interesting code concepts और उनके example codes अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं subscribe कीजिए